बहार शरीफ की नालंदा से एक ऐसी खबर सामने आई है जिसे सुनकर आप दंग रह जाएंगे बहार शरीफ जेल में उम्रकैत की सजा काट रहे नालंदा जले के उत्तर नावा के रहने वाले विकी आनन्द को कोट ने 15 दिन के पैरोल पर छोड़ दिया है मगर जानते हैं क्यों? अपने वंश को आगे बढ़ाने के लिए पतना हाई कोट ने 15 दिन के पैरोल पर जेल से छोड़ने का आदिश दिया है 2012 से जेल में बंद यूवक की पतनी ने पतना हाई कोट में इस बाबत याचिका दायर की थी विक्की आनन नामक आरोपी को उम्र कैट की सजा विहार सरी ब्यभार नियाले से हुई थी विक्की आनन की पतनी तंजीता पतेल ने फाटिलीटी के लिए विदिक प्रारिकार में आवेजन दिया था कि उनको पेरोल पर छोड़ा जाए 26 साल का विक्की आनन नामक आरोप में उम्र कैट की सजा काट रहा है 2019 में विक्की की पतनी रंजीता पतेल ने अधिवक्ता गणेश शर्मा के माध्यम से पतना हाइकोट में संतान के जन्म के लिए पती को पैरोल पर छोड़ने के लिए याचिका दायर की थी पतना हाइकोट ने रंजीता की दलील सुनने के बाद उसके सजायाफता पती को 15 दिन के पैरोल पर रहा करने का आदेश दिया है कानून के जानकारों का मानना है कि बिहार में संतान के जन्म के मकसद से पैरोल दिये जाने का इस तरह का या पहला आदेश है सामाने तोर पर अब तक कोट बंदियों को करीबे रिश्यदारों के अंतिम संसकार या विवाह जैसे मौके के लिए पैरोल पर रहा करने के आदेश देता रहा है और लेखनीया है किस से पहले कभी वन्शुवृद्धी के लिए पैरोल देने का मामला सामने नहीं आया नालंदा से रंजीत कुमार सिंग रिपोर्ट पहार तक